तो मैं जो scanners यूज करती हूँ, मैं वो scanners बनाना आपको सिखाती हूँ। अगर आपको इसको प्राइवेट करना है और सारे अलर्ट्स आप चाहते हो कि वो आपके स्क्रीन पर दिखाए तो आपको इसे पेड करना पड़ेगा। कि जब वो 70 के ऊपर होता है तो वो बुलिश जोन में होता है, उसकी स्पीड तेजी की बढ़ जाती है। यस, अगर सब चीज 30 के नीचे हो तो जो फॉल की स्पीड मिलती है बहुत अच्छी मिलती है। और ये वाली जो strategy मैंने अभी आपको जो मैं यूज करती हूँ बताई हूँ, इसकी स्ट्राइक रेट अप्रोक्सीमेटली 60-70% है। कोई भी ट्रेड करें विदाउट स्टॉप लॉस नहीं करें। अगर आप स्टॉप लॉस नहीं लगा सकते तो I will be very rude in telling don't trade. नमस्ते फ्रेंड्स, मेरे पास बहुत सारी डिमांड या रिक्वेस्ट आई है कि मैं scanner कैसे बनाऊं Chartink पे। तो मैं जो scanners यूज करती हूँ, मैं वो scanners बनाना आपको सिखाती हूँ। कुछ एकदम सिंपल, एकदम सिंपल आप उसे कैसे ऐड कर सकते हैं, कैसे उसे देख सकते हैं और उसके अकॉर्डिंग स्टॉक सिलेक्ट कर सकते हैं। My maximum scanners are very very simple, very very basic. तो चलिए scanner कैसे बनाते हैं थोड़ा इसको समझते हैं और फिर scanner बनाते हैं। तो let us से हम एक scanner बनाते हैं जहां पे हमको चाहिए कि जो stock monthly, weekly, daily, hourly सब में 70 के ऊपर आए। जब वो 70 के ऊपर आए, मुझे ऐसा लगता है कि वो सुपर बुलिश है और उसमें फास्ट रिटर्न्स आ सकता है। तो मुझे ये scanner बनाना है और मैं ये scanner बनाकर रख सकती हूँ। हाँ, एक चीज मैं आपको एडवांस में बता दूं, ये scanner अगर आपके पास पेड है Chartink, मैं Chartink ही यूज करती हूँ फॉर स्कैनिंग। अगर ये आपके पास पेड है तो आप इसको प्राइवेट भी रख सकते हैं, नहीं तो ये ओपन टू ऑल रहेगा, कोई भी देख सकता है। दूसरी बात, ये ऑटो रिफ्रेश करके आपको अलर्ट नहीं देगा अगर ये पेड नहीं है तो। अगर आपको इसको प्राइवेट करना है और सारे अलर्ट्स आप चाहते हो कि वो आपके स्क्रीन पर दिखाए तो आपको इसे पेड करना पड़ेगा। बिना पेड के भी आपका काम हो जाएगा अगर आप इसे थोड़ी देर में 15 मिनट, 1 घंटा, 2 घंटा जैसे आप चाहें रिफ्रेश कर सकते हैं। अब इसे बनाते कैसे हैं? तो पहली बात, हमें हमारे कंडीशंस लिखे हम Let us से हमें ये बनाना है कि आवरली RSI 70 के ऊपर हो, डेली RSI 70 के ऊपर हो, वीकली RSI 70 के ऊपर हो, मंथली RSI 70 के ऊपर हो। तो हम सबसे पहले अपना एक कंडीशन लिखते हैं। तो क्या कंडीशन हम लिखना पसंद करेंगे? कोई भी कंडीशन जो आपने सीखा है या आपको आता है या आपने कहीं से सुना है, देखा है, कोई भी कंडीशन। तो सबसे पहले वो कंडीशन नोट डाउन करते हैं। तो हम यहाँ पर क्या लिखते हैं, RSI hourly above 70, RSI daily above 70, RSI weekly above 70, RSI monthly above 70।
अगर आप इस video को देख रहे हैं तो I am sure आप मार्केट्स में सक्सेसफुली ट्रेड करना चाहते हो। अलग-अलग टाइप के कैंडलस्टिक और चार्ट पैटर्न समझना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यही पैटर्न्स आपको सही एंट्री और एग्जिट लेने में हेल्प करेंगे। Jyoti Budhia मैम ने upsurge डॉट क्लब के Technical Analysis course में chart patterns, indicators, trend lines और स्टॉक सिलेक्शन जैसे कई important topics in detail cover किए हैं। According to our 10,000 plus learners, ये आपके ट्रेडिंग जर्नी को फास्ट ट्रैक करने में काफी हेल्पफुल हो सकता है। तो आज ही डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे क्लिक कीजिए और Technical Analysis सीखिए। Now let's get back to the video.
मेरा ऐसा मानना है कि जब वो 70 क्रॉस कर रहा होता है या 70 के ऊपर होता है तो वो बुलिश जोन में होता है, उसकी स्पीड तेजी की बढ़ जाती है। मैं उसे ओवरबॉट नहीं कहूँगी, मैं ये कहूँगी कि अब ये स्टॉक सुपर एक्सप्रेस हाईवे पे आ गया है, उसके बढ़ने की स्पीड जो हम देखते हैं ना कई बार शेयर्स जो है एक ही दिन में पाँच पाँच छः छः परसेंट मूव हो जाते हैं, तो मैंने देखा है कई बार ऐसे सिनारियोज में। तो हम ये भी सिनारियो बना सकते हैं। अगर आपको चाहिए कि भाई मुझे वही स्टॉक्स दीजिए जिनके ADX अबाउट 25 हो, तो आप सिर्फ ये भी बना सकते हो। लेटर से दूसरा स्कैन ADX अबाउ 25 किसमें चाहिए? डेली में ADX अबाउ 21 और 25 जो भी हम चाहें वीकली में। कॉम्बिनेशंस लीजिए थोड़ा, बिकॉज हो सकता है कि आपका हायर टाइम फ्रेम अलग बोलता हो, लोअर टाइम फ्रेम अलग बोलता हो, तो हमें जो है वो दोनों सिंक में चाहिए। इस तरह से अच्छा पैरामीटर बन सकता है। अगर हायर टाइम फ्रेम आपका कह रहा है कि वो नीचे गिर रहा है और डेली टाइम फ्रेम कह रहा है वो ऊपर जा रहा है, तो ऐसी सिचुएशन में क्या है, दोनों सिंक में नहीं होने से हमें जो ट्रेड है कभी-कभी बहुत ही अजीब सा मिल जाता है, जो हम लेकर हमें ऐसा लगता है कि हमने क्यों लिया, ना ये ऊपर जा रहा है ना ये नीचे जा रहा है, लेकिन हमें ये नहीं पता कि हायर टाइम फ्रेम और लोअर टाइम के बीच में वो फंस गया है। तो ऐसी सिचुएशन भी आती है और हम डायरेक्शनल ट्रेड करने वाले हैं, तो डायरेक्शनल ट्रेड जब हम करते हैं तो हमें डायरेक्शनल ट्रेड ढूंढने के लिए इसी तरह के स्कैन बनाने पड़ते हैं। आप चाहें तो मूविंग एवरेज के ऊपर भी बना सकते हैं। Moving average above 50, moving average above 200, crossovers हो तो क्रॉसओवर भी बना सकते हैं। Prices crossing below 200 moving average, prices crossing above 200 moving average, ये सब जो है हम इसमें पहले एक हमारा स्टडी बना लेते हैं, जिससे जब हम स्कैनिंग में जाके उसको कोड करें तो हमें वो टाइम पर सोचना नहीं पड़े। तो हम पहले लेटर से यही बनाते हैं और इसी के बेस पे आप अपना जो भी चाहें बना सकते हैं। अब खाली यही नहीं, मुझे ऐसा भी चाहिए कि स्टॉक का प्राइस जो है वो अबाव 50 ही होना चाहिए। मुझे पेनी स्टॉक्स में ट्रेड नहीं करना, मुझे 50 के ऊपर जो स्टॉक्स है वही ट्रेड करना है। फिर stocks volume, volume above 3 lakh 5 lakh, मतलब जब वो ऊपर जाए वो टाइम पे ऑलरेडी कितना वॉल्यूम हो जाना चाहिए वो भी हम मेंशन कर सकते हैं। तो ये जब स्ट्रक्चर हम बना के रख लेते हैं रेडी, फिर हम स्कैन में जाएंगे और स्कैन में तो सिर्फ हमें क्या कोडिंग करनी पड़ेगी। तो चलिए अब हम स्कैन में जाते हैं, स्कैन्स, और हमें नया स्कैन बनाना है।
तो यहाँ पे आएंगे क्रिएट स्कैन, यहाँ पे आपको दिख रहा है ये रहा क्रिएट स्कैन। तो जब हम क्रिएट स्कैन पे क्लिक करेंगे तो ये हमारे पास एक ब्लैंक आएगा। तो पहला वाला हमारा क्या था, हमने यहाँ पे देखा था RSI hourly अबव 70। तो हम यहाँ पे प्लस साइन पे क्लिक करेंगे और हमें क्या चाहिए, RSI, RSI greater than और इक्वल टू दोनों भी ले सकते हैं। तो आपको जैसे ही वो 70 टच करेगा तब भी पता चल जाएगा, ग्रेटर देन और इक्वल टू। यहाँ पे हमें नंबर चाहिए तो हम नंबर लिखेंगे और इसको हम करेंगे 70। ओके, अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये डेली है, बाय डिफॉल्ट वो डेली आया, मुझे पहला वाला आवरली करना है। तो यहाँ पर हम ऊपर जाएंगे और आवरली यहाँ पे 1 आवर दिख रहा है तो 1 आवर कर देंगे। ये हो गया आवरली। हमारे पास एक और सिस्टम है, या तो हम एक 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 करके ऐड करें और अदरवाइज ये जो है हमारे पास कॉपी, कॉपी करें। ये कॉपी किया हमने, कॉपी टू क्लिपबोर्ड, ठीक है, और यहाँ पर पेस्ट कर दिया, हो गया। फिर से पेस्ट कर दिया, फिर से पेस्ट कर दिया, क्योंकि हमें क्या चाहिए था, आवरली, डेली, वीकली, मंथली। बाकी तो कोई पैरामीटर चेंज नहीं हो रहे, मैं इतनी बार बार क्यों टाइप करूं। फिर यहाँ पे आके मैं इसे डेली कर दूंगी और यही 1 आवर को यहाँ पर आकर मैं वीकली कर दूं, नीचे जाके, सॉरी वीकली, ये रहा वीकली, और यहाँ पे आके मैं इसे मंथली कर देती हूँ, ये रहा मंथली। हो गया, बन गया। सबसे पहला काम सेव स्कैन। अब देखिए जब मैं स्कैन सेव करती हूँ तो मैं इसे क्या नाम दूंगी, लेटर से देते हैं मंथली, डेली, वीकली, आवरली। इतना बड़ा टाइप करने के बजाय हम करते हैं एम डब्ल्यू डी एच, आ गया ऑल अबाव 70। ये हमने एक नाम दे दिया हमारे scanner को। डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन में हम डालते हैं सुपर बुलिश स्कैन, ऐसे बस हम कोई भी उसका डिस्क्रिप्शन डाल सकते हैं जस्ट फॉर our knowledge. अब यहाँ पर स्कैन कैटेगरी है, तो ये कौन सा वाला स्कैन हमने बनाया है, बुलिश स्कैन बनाया है, तो हम बुलिश स्कैन डाल देंगे। उसके बाद आप देख रहे होंगे ये इज प्राइवेट है। ये जो मैंने आपसे कहा था कि अगर आपका पेड है तो ही इस प्राइवेट पे क्लिक होगा, अदरवाइज इस प्राइवेट पे आप नहीं क्लिक कर पाएंगे, इट विल बी ओपन। ठीक है, और इसे हम सबमिट करते हैं, ये हमारा सेव हो गया। स्कैन में जाके देखेंगे तो देखिए आ गया पहला वाला M W D H all above 70, इस पे हम क्लिक करते हैं सुपर बुलिश स्कैन, यहाँ पे भी आ गया M W D H all above 70। आपको इतनी वैरायटीज दिख रही है, है ना, कितनी अप्रोक्सीमेटली 32 वैरायटीज दिख रही है। क्यों? हमने इसको कैश कर रखा है। हम इसको चाहें तो सिर्फ फ्यूचर्स कर सकते हैं। फिर रन स्कैन करते हैं तो दो स्टॉक्स हैं, परसिस्टेंट और द फेडरल बैंक। चेक करें तो फ्यूचर्स में परसिस्टेंट, हम कैश में भी चेक कर सकते हैं, फ्यूचर्स में भी चेक कर सकते हैं। Monthly 1 M, monthly above 70, weekly above 70, see the movement, daily above 70, see just see the movement, कैसा भागा है वो। आवरली अबव 70, जैसे आप मान लो आज दिखा है तो आज आज में इसने कितना रनअप दे दिया। यहाँ दिखा था, ये कौन सा दिन है, 28 जून, ये आज का है करंट, ये 28 जून। यहाँ से जो ये 70 के ऊपर आया है तो क्या 28 जून में डेली वीकली भी था? तो देखें तो 28 जून बिल्कुल RSI was above 70। यहाँ पे देखिएगा आप, ये जो यहाँ पे मेंशन्ड है वहाँ देखिए RSI 28 जून अबव 70। अभी वीकली में आते हैं, वीकली में ये हमारा जून 24 जून, ये 24 जून खत्म होने तक नहीं था, यहाँ पर आया है ये 70 के ऊपर, बराबर है। 28 जून जो होगा वो 70 के ऊपर, और मंथ।
मंथ 69 के आसपास ही है मंथ में, तो हो सकता है ये 28 जून को आपको ना दिखा के फर्स्ट जुलाई को यहाँ पे दिखा दे 70 के ऊपर। अगर ये फर्स्ट जुलाई को दिखाता है तो क्या फर्स्ट जुलाई को भी मैं अगर अवरली में देखूं तो फर्स्ट जुलाई यहाँ से स्टार्ट होता है, तो भी मुझे अच्छा खासा मूव मिल रहा है ना, डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट का, नॉट अ बैड डील. यहाँ और ये तो सारे ऊपर थे ही, तब से ऊपर ही है। फिर वापस यहाँ से जब भी जा रहा है, ये देखिए आपको मूवमेंट मिल रहा है। फिर आज वापस 70 के ऊपर आया, फिर से मूवमेंट मिल रहा है। तो ये चीज़ें हमें बहुत हेल्प करती है कई बार स्कैन करने के लिए। अभी इसी स्कैन में मान लो मैं चाहती हूँ कि मुझे अवरली ना बताए या मुझे मंथली नहीं बताए, मैं शॉर्ट टाइम ट्रेडर हूँ या short term medium term trader हूँ, तो मीडियम टर्म में मैं इसे बंद कर देती हूँ मंथली का। ये ग्रीन जो है इसे हम स्विच ऑफ कर देते हैं। वीकली रखते हैं तो हमारे पास कितने आते हैं, तो भी दो है। लेट से मैं वीकली भी बंद कर देती हूँ, अब कितने आएंगे, अब देखिए हमारे पास इतने सारे आ गए। तो ये जो है जब हम ऑप्शंस ट्रेड करते हैं तो हम डेली और अवरली का यूज कर सकते हैं, राइट। और उसमें मनापुरम finance, तो let us see Manappuram finance. Manappuram finance देखिए आज अवरली में 70 के ऊपर, डेली में 70 के ऊपर, एंड सी द मूवमेंट. क्या मुझे कुछ बताने की ज़रूरत है? लाइव मार्केट में कोइंसिडेंटली आज मेरे पास कोई काम नहीं था, इसलिए लाइव मार्केट में शूट कर रही हूँ। Enjoy that. Mphasis, Wipro, Persistent, मतलब करीब करीब आज आईटी स्टॉक्स में यहाँ से देखने मिल जाता है कि कौन से आईटी स्टॉक्स भाग रहे हैं। और अगर देखें तो सब कितने परसेंटेज ऊपर है। Manappuram 5%, Mphasis 6%, Wipro 5%, 5%, LTI 4%, Infosys 4%। तो आज सब आईटी स्टॉक्स ऊपर है। इसी को हम थोड़ा और भी मॉडिफाई कर सकते हैं। मुझे चाहिए कि volume, volume greater than number और कितना हमने बात किया था 3 लाख के ऊपर मिनिमम आज वॉल्यूम हुआ हो तो मुझे बताइए। फिर रन स्कैन कर दीजिए आप। ये फ्यूचर्स का है। अब सेम चीज हम यहाँ पर निफ्टी 500 कर देते हैं। इसको पहले हम डिसेबल करते हैं और रन स्कैन करते हैं। तो कितनी आइटम्स है हमारे पास? सोलह। आप देखोगे कि इनमें कुछ स्टॉक्स है, जैसे अतुल लिमिटेड है, इसकी वॉल्यूम तीन लाख से कम है, राइट। अब यहाँ पर मैं तीन लाख को एनेबल कर देती हूँ। नाउ सी कितने हैं हमारे पास। अब हमारे पास वही स्टॉक्स है जिनकी वॉल्यूम तीन लाख से ज़्यादा है, राइट। अगर यही चीज़ मैं चाहूँ तो लेट अस से तीस लाख कर दूँ और फिर रन स्कैन कर दूँ तो और भी कम आइटम हो जाएगी जिसकी वॉल्यूम हमारे पास तीस लाख से ज़्यादा की हुई है, वो वाले आएंगे। तो तीस लाख कोई नहीं करता, हम बेसिकली तीन लाख रखते हैं जिससे हमें ट्रेडिंग मिल जाए। तीन लाख का मतलब ये नहीं हमें एंड ऑफ डे नहीं चाहिए, हमें रनिंग मार्केट में तीन लाख चाहिए, तो एंड ऑफ द डे तो ज़्यादा पहुंच ही जाएगा ना। अब सेम चीज अगर हम सेलिंग के हिसाब से बनाएं तो इज क्या करना है हमें, इज लेस देन और इक्वल टू क्या करें, सेवेंटी की जगह थर्टी करेंगे, ठीक है ना। फिर डेली भी सेम लेस देन और इक्वल टू और इसे थर्टी के नीचे कर देंगे। यस, अगर सब चीज़ थर्टी के नीचे हो तो जो फॉल की स्पीड मिलती है बहुत बार बहुत अच्छी मिलती है। रेगुलर मिलेगी या नहीं पता नहीं, लेकिन उसके बाद भी कभी भी लाइफ में कोई भी ट्रेड करें विदाउट स्टॉप लॉस नहीं करें। अगर आप स्टॉप लॉस नहीं लगा सकते तो I will be very rude in telling don't trade. अगर स्टॉप लॉस नहीं लगा सकते तो ट्रेड मत करिए। स्टॉप लॉस के बिना ट्रेड होना ही नहीं चाहिए। भले ही आपका कन्विक्शन हंड्रेड परसेंट है, आपकी रीडिंग हंड्रेड परसेंट है, आपकी नॉलेज हंड्रेड परसेंट है, सब कुछ है, बट हमें ट्रेड नहीं लेना विदाउट स्टॉप लॉस, मतलब नहीं लेना। फिर यहाँ पर भी हम कर देंगे लेस देन और equal to thirty. See how simple it is to change the things. Monthly less than और इक्वल टू थर्टी। वॉल्यूम रखना है रखिए, नहीं रखना है हाइड कर दीजिए, जो करना है। अब इस स्कैन को हम कैसे सेव करेंगे? यहाँ पे हमने क्या लिखा है, एम डब्ल्यू डी एच, वो पहला वाला था अबाउ सेवेंटी, इसको हम बिलो थर्टी कर देंगे, ऑल बिलो।
30 सुपर बेरिश, और ये आ जाएगा बेरिश स्कैन सबमिट। कुछ नहीं आएगा अभी। और इसमें हम निफ्टी 500 नहीं लेंगे, हम इसमें सिर्फ फ्यूचर्स ले सकते हैं, बिकॉज जब शॉर्टिंग करना है तो हमें फ्यूचर्स ही चाहिए। अब ये इतना नहीं आ रहा, कुछ नहीं आ रहा, फुल मार्केट तेजी में है। तो लेट अस ट्राई, हम अवरली को डिसेबल करके देखें, कुछ आ रहा है, नहीं आ रहा है। फिर लोअर टाइम हमने डिसेबल कर दी, हायर टाइम ऑलरेडी डिसेबल्ड है, वीकली डिसेबल्ड है, खाली डेली एनेबल्ड है बिलो 30 तो भी नहीं आ रहा है। मंथली करके देख भी लें तो कोई मीनिंग नहीं है, बिकॉज हमने सब कुछ डिसेबल कर दिया। चलिए अब हम सब डिसेबल करते हैं, खाली आवरली एनेबल करते हैं, फिर देखते हैं कुछ आ रहा है 30 के नीचे। Yes, all these stocks are below 30 only in hourly time frame, सब में नहीं है। अगर ये सब में हो तो बहुत ज़्यादा स्पीड में स्टॉक नीचे जा सकता है, again with a stop loss. Okay, जब, अ, 2020 का कोविड पीरियड आया था, हमें पहले से ही एडवांस में थोड़ा-थोड़ा सिग्नल मिलने लग गया था कि डेली और वीकली 30 के नीचे जा रहे हैं, फिर बाद में मंथली भी जाने लगा और उसके बाद जो फॉल आया। तो ऐसी सिचुएशंस आती रहती है, हम करते रहते हैं। तो फ्रेंड्स ये था एक सिंपल तरीका, और इसी तरीके से जैसे मैंने RSI बनाया है, आप एडीएक्स बना सकते हैं, मूविंग एवरेज का बना सकते हैं, आपके पास जो भी स्टडी है उसके ऊपर बना सकते हैं। चलिए आपके साथ एक और बात शेयर करती हूँ। आप मुझे बताइए कि आपको किस टाइप का स्कैन बनाने में हेल्प चाहिए, कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं आपके लिए उस पर भी वीडियो बनाऊंगी कि आपको जिस टाइप का स्कैन चाहिए वो स्कैन कैसे बनेगा, उसका भी वीडियो बनाकर मैं अपलोड करूंगी। और यही नहीं, उसके साथ वो स्टडी कैसे हेल्पफुल होगी वो भी मैं आपको गाइड करूंगी। Yes, you can take full benefit of that. आप बताइए, मैं बनाने तैयार हूँ, और प्लस उसका यूज़ कैसे करना है वो भी बताने तैयार हूँ। और वो स्टडी जो आप मुझे दोगे क्या वो फ्रूटफुल होगी या नहीं, वो भी मैं आपको बता दूंगी कि कितने टाइम में वो कितने बार सक्सेस हुई है, कितनी बार फेल हुई है। और ये वाली जो strategy मैंने अभी आपको जो मैं यूज़ करती हूँ बताई हूँ, इसकी स्ट्राइक रेट अप्रॉक्सीमेटली 60-70% है।
इसीलिए तो स्टॉप लॉस है बैलेंस के लिए। तो फ्रेंड्स, आपके लाइक्स और आपके कमेंट्स मुझे गाइड करेंगे कि मैं ऐसे और कितनी वैरायटी के scanners बनाकर आपको दूं जो आपको हेल्प करे। तो आपको कोड नहीं करना है, आपको सिर्फ मुझे ये लिख के देना है कि मुझे ऐसा चाहिए, जैसे मंथली टाइम फ्रेम में RSI 70 के ऊपर हो, ये भी ऐसा हो, ये भी ऐसा हो, वैसा हो। तो आप दो तीन कंडीशंस डाल देंगे ना, तो scanner बनाना अपना काम, और मैं आपको सिखा भी दूंगी, ठीक है ना। तो चलिए मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए let's see आप कितने scanners बना सकते हैं और वो scanners आपको कितना हेल्प करेंगे ये भी देखने के लिए। हाँ, एक चीज़ और आपको मैं बता दूं, जो पेड वाला है उसमें यहाँ पर बैक टेस्टिंग के लिए आपको हेल्प मिलेगी। आप किसी भी दिन पे क्लिक कर लीजिए तो इस दिन कौन-कौन से शेयर्स लो में थे, हाई में थे, जो भी है वो यहाँ पर आपको आते जाएंगे। तो ये हमारा कौन सा scanner है? ये हमारा आवरली का बिलो 30 है, तो ये स्टॉक्स उस दिन आवरली में बिलो 30 गए थे। तो ये चीज आपको हेल्प कर सकती है। यहाँ पर 1 मंथ का बैक टेस्ट ले सकते हैं, 1 ईयर तक का बैक टेस्ट ले सकते हैं। ओके, तो चलिए मिलते हैं अगले video में। कमेंट्स करिएगा आपको कौन सा स्कैन बनवाना है। I am ready. नमस्ते।